प्रेगनेंसी के 9वें महीने में आने वाले ये खास 4 बदलाव किस तरफ संकेत करते हैं कि आपके गर्भ में लड़का है या फिर लड़की। हेलो दोस्तों, welcome और welcome back to my channel, जहां हम बात करते हैं मेकअप, ब्यूटी, ट्रेंडिंग, फैशन और मम्मी टॉक की। एक बार फिर से मैं लेके आई हूं प्रेगनेंसी वीडियो। जी हां, हम बात करने वाले हैं उन लोगों की जिनकी प्रेगनेंसी की जर्नी ऑलमोस्ट कंप्लीट होने वाली है, यानी कि जिनका 9वां महीना चल रहा है। वैसे तो प्रेगनेंसी जब से ही आप कैरी करते हैं या जैसे ही आप बेबी कंसीव करते हैं तब से ही आपके शरीर में बहुत सारे बदलाव आने शुरू हो जाते हैं। कुछ बदलाव ऐसे होते हैं जो कि हार्मोनल चेंजेस की वजह से होते हैं, कुछ बदलाव ऐसे होते हैं जो हम जानबूझ के करते हैं, मतलब मैनुअली। लोग बताते हैं कैसे उठना चाहिए, कैसे बैठना चाहिए, क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, ठीक है। तो बहुत सारे डूज एंड डोंट वाले सिचुएशन में आप अपनी ऑलमोस्ट प्रेगनेंसी की जर्नी कंप्लीट कर चुके हैं और अब बात आ गई है उस समय की जबकि आपके गोद में आपका बेबी आने वाला है बहुत ही जल्दी। लेकिन अगर आपको अभी भी उत्सुकता है इस बात की जानने की कि आपके घर में जो बच्चा पल रहा है वो लड़का है या लड़की, तो आपके शरीर में आने वाले कुछ खास बदलाव, जो कि मैं 4 बदलावों की बात करूँगी, ये बदलाव आपको काफ़ी हद तक मदद कर देगा जानने में कि घर में आपके बेटा है या फिर बेटी। तो बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले बदलाव की अगर मैं बात करूँ तो वो है आपके हाथ पैरों में सूजन आना। देखिए, वैसे तो बहुत सारी औरतों में मैंने देखा है कि स्टार्टिंग से ही हाथ पैरों में सूजन आना शुरू हो जाता है। जैसे कि मैं, मेरे साथ ऐसा ही हुआ था। मुझे ना फर्स्ट मंथ से ही स्वेलिंग आना शुरू हो गया था। मेरे पैर आखिरी महीने तक तो बहुत ज़्यादा सूज गए थे। तो मैं देखिए शुरू से तो बात कर नहीं रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ 9वें महीने की। 9वें महीने में अगर आपको सूजन हो रही है, हाथ पैर में स्वेलिंग है, तो उससे क्या संकेत मिलता है? देखिए, ऐसा माना जाता है कि अगर शुरुआत से ही आपके हाथ पैरों में बहुत ज़्यादा सूजन है, बहुत ज़्यादा स्वेलिंग है, तो ये एक लड़की होने की तरफ इशारा करता है। लेकिन अगर मैं बात करूँ 9वें महीने की, तो 9वें महीने में भी इसी चीज़ को माना जाता है। अगर आपके गर्भ में बेटी होती है ना, तो आपके हाथ पैरों में, आपके पूरे शरीर में बहुत ज़्यादा सूजन रहती है, अलग सा ही मोटापा दिखता है। लेकिन अगर आपके हाथ पैरों में सूजन 9वां महीना लगते लगते भी हल्की फुल्की ही है, बहुत ज़्यादा नहीं है, क्योंकि देखो पैर थोड़े बहुत मोटे हो ही जाते हैं, आपकी बॉडी थोड़ा सा क्या होता है, पानी को स्टोर करना शुरू कर देती है, थोड़ा बहुत आपके जो बॉडी के फंक्शन होते हैं, ऑर्गन के फंक्शन होते हैं, उसमें थोड़ा सा डिसबैलेंस होता है, तो हल्का फुल्का स्वेलिंग आना बहुत लाजमी बात है। तो मैं यही बात कर रही हूँ, कई लोगों को स्वेलिंग होती भी है, कुछ लोगों को नहीं भी होती है, ठीक है। तो अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है कि 9वां महीना लग चुका है लेकिन आपको सिर्फ 19-20 का फ़र्क दिख रहा है, आपको अपने हाथ पैरों में जो सूजन है वो बहुत ही कम महसूस हो रहा है, बहुत ज़्यादा नहीं है, तो ये एक लड़का होने की तरफ इशारा करता है। वहीं अगर आपको बहुत ज़्यादा सूजन है, आपके हाथ पैर उठने बैठने चलने में मुट्ठी बांधने में भी दिक्कत हो रही है ना, तो ये एक लड़की होने की तरफ इशारा करता है। तो इस बारे में मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। एक बात मैं पहले ही बता देती हूँ, मैं या मेरा चैनल गर्भ में पल रहे बच्चे के लिंग परीक्षण को बिल्कुल बढ़ावा नहीं देते हैं। अगर आप ऐसा करवाते हैं तो हमारे देश में ये बैन है, आपको, आपके डॉक्टर को और हॉस्पिटल को सज़ा हो सकती है। अब हम बात करते हैं दूसरे सिम्टम की, तो वो है वाइट डिस्चार्ज। जी हाँ, वाइट डिस्चार्ज से मेरा मतलब है कि आपने देखा होगा कि आपके प्राइवेट पार्ट से हल्का हल्का सा लिक्विड फॉर्म में वाइट डिस्चार्ज होता है, मतलब सफ़ेद पानी का गिरना, रिसाव होना, ठीक है। तो आप समझ पा रहे होंगे मेरी बात। अगर ऐसा आपके साथ होता है तो ये किस चीज़ की तरफ संकेत करता है, लड़का या लड़की? आइए बात करते हैं। देखिए, ऐसा माना जाता है ना कि अगर आपके साथ ये प्रॉब्लम नहीं है वाइट डिस्चार्ज की, आपको बहुत ज़्यादा वाइट डिस्चार्ज नहीं होता है, तो ये एक लड़की होने की तरफ इशारा करता है। वहीं अगर आपको वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम है और अगर ती, तीसरे तिमाही में, मतलब सातवें आठवें महीने में आपको हल्का फुल्का वाइट डिस्चार्ज हो रहा है, तो ये एक लड़का होने की तरफ इशारा करता है। लेकिन इस चीज़ के साथ मैं एक चेतावनी भी आपको देना चाहूँगी, या आप कह सकते हैं एक इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहूँगी कि अगर आपको तीसरी तिमाही लगते लगते या फिर नौवां महीना लगते लगते आपके साथ ये दिक्कत हो रही है कि आपको बहुत ज़्यादा वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम हो रही है, बहुत ज़्यादा सफ़ेद पानी गिरना शुरू हो गया है ना, तो आप प्लीज़ अपने डॉक्टर से मिलिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि थोड़ा थोड़ा करके आप समझ नहीं पाते, वाइट डिस्चार्ज होता रहता है और बाद में आपकी प्रेगनेंसी में या फिर आप कह सकते हैं आपके बच्चे के लिए ये काफ़ी ख़तरनाक होता है। तो देखिए, थोड़ा बहुत वाइट डिस्चार्ज हो रहा है तो ठीक है, उसके लिए इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। बट अगर बहुत ज़्यादा वाइट डिस्चार्ज हो रहा है, बहुत ज़्यादा पानी गिरना शुरू हो गया है, तो प्लीज़ अपने डॉक्टर से बात करिए इस चीज़ को। नेक्स्ट सिम्टम की अगर मैं बात करूँ तो वो है गैस बनना, एसिडिटी की प्रॉब्लम या जी मचलाना। देखिए, शुरुआत में यानी कि पहले महीने में तो ये सारी प्रॉब्लम रहती है, जी मचलाना, मतली, उल्टी, ये सारी समस्याएँ रहती हैं और इनको कनेक्ट किया जाता है आपकी प्रेगनेंसी, अर्ली प्रेगनेंसी सिम्टम को। तो मैं शुरुआत की बात नहीं कर रही हूँ, मैं बात कर रही हूँ आपके सातवें, आठवें, नौवें महीने के, स्पेशली नौवें महीने में भी अगर आपके साथ ऐसा हो रहा है। देखिए, गैस बनना, एसिडिटी की प्रॉब्लम होगी, नॉर्मली हर किसी को होती है, क्योंकि नौवां महीना आते आते आपका बच्चा फुली ग्रोन अप हो चुका रहता है, उसका विकास हो चुका रहता है और वो आपके पेट में एक, एक बड़ा स्पेस ऑक्यूपाई करता है, मीन्स वो एक काफ़ी बड़े जगह को घेरे हुए रहता है क्योंकि उसका विकास हो चुका रहता है, ठीक है। तो कई बार ऐसा होता है कि बच्चा काफ़ी सारी जगह ले चुका है तो बाकी ऑर्गन पे दबाव पड़ता है, तो इस वजह से क्या होता है ना, आपका डाइजेशन सिस्टम ज़रूर डिस्टर्ब हो जाता है, जिसकी वजह से अगर खाना प्रॉपर डाइजेस्ट नहीं होगा, खाने का पाचन सही से नहीं होगा, तो एसिडिटी बनना, गैस बनना, जी मचलाना, ये बहुत ही आम बात है।
तो अब हम बात करेंगे क्या आपके शरीर में ये बदलाव है। तो देखिए, अगर ऐसा हो रहा है आपके साथ शुरू से आपको गैस, जी मचलाना और एसिडिटी की प्रॉब्लम रहती है, तो ऐसा माना जाता है कि अगर गर्भ में बेटी होती है ना तो आपका डाइजेशन सिस्टम जो होता है वो थोड़ा डिस्टर्ब होता ही है। तो अगर शुरू से आपके साथ ये प्रॉब्लम रही है, अंत में 9वें महीने की अगर मैं बात कर रही हूँ तो उसमें अगर थोड़ी बहुत समस्या है तो वो होता है, लेकिन जब बेबी आपका ड्रॉप डाउन सिचुएशन में जाता है, जब बेबी का सिर नीचे की तरफ जाता है और आपके ऊपर का एरिया थोड़ा सा रिलैक्स, थोड़ा खाली महसूस होता है क्योंकि पेट में बच्चा नीचे की तरफ जा रहा है, तो उस टाइम पे वापस से आपकी समस्याओं में थोड़ा आराम मिलेगा। लेकिन अगर गैस बनने की प्रॉब्लम, जी मचलाना, उल्टी की समस्या है आपके साथ, तो कहते हैं कि ये एक लड़की होने की तरफ इशारा करता है। वहीं अगर आपका खाना प्रॉपर डाइजेस्ट हो रहा है, अच्छे से आपका पाचन तंत्र सही से काम कर रहा है, तो ये एक लड़का होने की तरफ इशारा करता है। लेकिन अगर एक दो बार, तीन बार, चार बार आपके साथ ये समस्या रहती है तो इसको आप इससे कनेक्ट नहीं कर सकते हैं। एक बात और मैं बता देती हूँ कि कई ये जो लक्षण है ना, ये हर किसी में सेम नहीं होता, क्योंकि हर किसी की प्रेगनेंसी, हर किसी की बॉडी सेम नहीं होती है। तो कई बार ऐसा होता है कि ये जो सिम्टम्स हैं ना, ये ऑपोजिट जेंडर में भी मिल जाते हैं, क्योंकि हम हम देखिए साइंटिफिक बात नहीं कर रहे हैं, हम प्रमाणित बात नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ वो बातें कर रहे हैं जो हमारे पूर्वजों के अनुभव से हमें आ, मिला है या हमें प्राप्त हुआ है, ठीक है। अब हम बात करते हैं नेक्स्ट समस्या की, तो वो है 9वें महीने में नींद ना आना या फिर प्रेगनेंसी में नींद नहीं आने। नींद की अगर मैं बात करूँ तो बहुत ही कॉमन समस्या है, क्योंकि आखिरी महीना आते आते या तीसरी तिमाही आते आते आपका बच्चा फुली ग्रोन अप हो चुका रहता है, उसका विकास हो चुका रहता है, आपके पेट का आकार जितना बढ़ना होता है बढ़ चुका रहता है और आपका लगातार वेट बढ़ ही रहा होता है। तो उस टाइम पे सोना बहुत टफ हो जाता है, क्योंकि आप कंफर्टेबल पोजीशन ही नहीं ढूंढ पाते हो। आप मतलब करवट ले रहे हो एक साइड, दूसरे साइड आपके पेट का जो भार है प्लस खुद का वेट है प्लस आपका डाइजेशन सिस्टम बिगड़ा रहता है, आपके सारे ऑर्गन के फंक्शन जो होते हैं वो डिस्टर्ब रहते हैं। तो ये बहुत ही कॉमन समस्या है नींद नहीं आना। बट ऐसा माना जाता है कि अगर आपको नींद की समस्या बहुत ज़्यादा है, आपको बिल्कुल ही नींद नहीं आ रही है, तो ये एक लड़की होने की तरफ इशारा करता है। वहीं अगर आपको आराम से नींद आ जा रही है, आराम से मतलब ये नहीं कि बिल्कुल आपको बहुत आराम से आएगी, क्योंकि 9वें महीने में बहुत आराम से नींद किसी को नहीं आती है। तो अगर आपको फिर भी नींद अच्छी आ जा रही है कंपैरिजन में, तो कहते हैं ये एक लड़का होने की तरफ इशारा करता है। तो ये इन सारे बदलाव में से प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको कौन सा बदलाव महसूस हो रहा है अपने अंदर, और प्लीज़ कमेंट करिए, क्योंकि मुझे सच में आपके कमेंट पढ़ना और उसको रिप्लाई करना बहुत अच्छा लगता है। तो ये था आज का वीडियो। उम्मीद करती हूँ वीडियो अच्छी लगी हो, इन्फॉर्मेटिव लगी हो। ऐसी ही बहुत सारी वीडियोस के लिए मेरे चैनल को एक बार विजिट करिए, और अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर कमेंट करिए, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।